नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ कुसुम और मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको अमरूद की लस्सी banana बताऊंगी। यह पीने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। आप एक गिलास की जगह इसे दो गिलास पी लेंगे। तो चलिए video शुरू करते हैं। हमने दो पका हुआ अमरूद लिया है। अब इसके जो छिलके पर थोड़े से दाग धब्बे दिख रहे हैं, इसको साफ करके काट लेंगे। इसके बीज निकाल देंगे। अब इस तरह छोटे पीसेस में काट लेंगे। इसमें डालेंगे थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट यानी काला नमक। इसके बाद अमरूद को डाल देंगे। दो अमरूद है तो इसमें चार चम्मच चीनी डालेंगे। हमने यहाँ पर एक गिलास छाछ लिया है। लस्सी मट्ठा छाछ आप जो भी बोलते हैं, तो हमने यहाँ पर एक गिलास लिया है। अगर आपके पास छाछ नहीं है, दही है, तो आप आधा गिलास दही आधा गिलास पानी ले सकते हैं। एक पिंच ब्लैक पेपर पाउडर यानी काली मिर्च का पाउडर। अब इसे ग्राइंड कर लेंगे। अब अमरूद अच्छी तरह से ग्राइंड हो गया है। अब बचे हुए छाछ को डालकर एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यह guava lassi तैयार है। सर्दी का मौसम है इसलिए हमने इसमें आइस क्यूब नहीं डाला। ग्राइंड करने के बाद भी यह ठंडा बना हुआ है, तो इसे आप इस तरह से बना के पी सकते हो। और बच्चे तो इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, बड़े हों या बच्चे, यह सबको पसंद आती है। समर सीज़न में आप ठंडी ठंडी लस्सी और आइस क्यूब ज़रूर डालें। अब यह सर्व करने के लिए रेडी है। video अच्छा लगे तो video को लाइक और मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। video देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।